वेल्कम स्टुडेंट्स इन टुडेईज वीडियो आज टुडेईज टॉपिक इस नुमेरिकल कोश्चन फॉर रिलाइजेशन अकाउंट एंड रिलेटेड जनरल एंट्री एंड शेप्टर इस डिजोलूशन ओफ पार्टनाशिप फॉर्म आज की वीडियो में हम पार्टनाशिज की वीडिन टुडेएं लाल इंड की वीडियू टॉब काक्ष्टर इस डिलाइज़ आज पार्टनाशिए वीडियो लगिच स्वरेट कीन, खनक की वेलिए हैंंट रिलेख विल्कम पार्टनाश्ज टॉडब ऑ्रिल एंटी सूल्फियो। फॉलोविंग वाज दी बैलेंशीट एड़ दी डेट ओफ डिजोलूशन तीन पार्टनर है रेड वाइट यलो रेशो 532 है डिजोलूशन हो रहा है और बैलेंशीट है आपके डिजोलूशन की डेट की लिविट डिजोलूशन की डेट बैलेंशीट की डेटिरी डेटी बैब शॉजन अंपटंनर है आपके डाल ओऑन्स आपर दोंद स्वार्ट अर्टनरेंशीट की खविड्य घर वाजियूशन मसेच रेड लॉन एट तोंद लॉन एटोजन वाख बैलांट लेस्ट प्रोविजन फोर डाउट फिडर्स फाइफ ताउजन नेट डिटर्स इज 1 लेग 40 थाउजन इस्टोक 70 थाउजन इन्वेस्टमें 30 थाउजन प्लांटेज मेशनरी 2 लेग गुडविल 50 थाउजन टोटल ओव बैलेंच शीट इज 5 लेक्स यह आपके डिजलूशन के समय जो एसेट और लाइबरिटी जए उनके बैलेंसेज दिये हुए हैं आईए क्या क्या एडजस्मेंट है वोज यह कर लेते हैं फोलोग आपके दोग बैस First, Red took over the investments at 30% more than the book value. Second, White took over debtors amounting to Rs. 45,008, Rs. 32,000. Remaining debtors realized 75% of their book value. Third, Stock is sold for Rs. 62,000 and Plant is sold for Rs. 1,30,000. Fourth, Expenses of Realization amounted to Rs. 2,000. It was also found that there is a liability for Rs. 8,000 for damages which also has to be paid. Prepare Realization account and do the general entries for these. देखे, balance sheet हमें दे रखिये हैं और नीचे जब desolution हो रहा है तो किस तरह से हमारी SSS Realize हो रही है? उनके कुछ amount दिये हुए हैं और हमें question ने बोलाए कि Realization Account बनाईए और इसी Realization Accounts Related General Entries करिए. तो आईए सबसे पहले हम Realization Account जब बनाते हैं तो हम पहले जो SS Realize हो रही है उनके value निकाल लेते हैं ताकि जब SSS का payment हो तो हमारे सामने amount calculated रहे. तो जो भी amount हमें calculate करने हैं उनके निकाल लेते हैं कुछ के तो calculated already हैं तो सबसे पहला जो point है देखिए. रेड तो cover the investment at 30% more than the book value देखिए यहां पे जो partner है वो rate है वो investment ले रहे हैं जो उसके book value उसे 30% ज्यादा कीमत पे ले रहे हैं तो देखिए. जो 30,000 का 30% हुआ 9,000 यानि वो 9,000 रुपए ज्यादा कीमत पे ले रहे हैं तो यानि investment rate ने 39,000 की value पे लिए हैं यानि जब business close हो गया है तो वो investment जो लेके जा रहे हैं 39,000 का एक तरीके से हमने partner को investment बेज दिया है. Second important pointer देखिए जो अब ध्यान देना है आपको white took over debtors amounting to Rs.45,008,32,000 देखिए white भी हमारे partner है white debtors ले रहे हैं white 45,000 की debtors ले रहे हैं लेकिन वो 45,000 की debtors 45,000 में नहीं ले रहे हैं वो उनको 32,000 की debtors 45,000 में नहीं ले रहे हैं वो उनको 32,000 में ले रहे हैं कि मैं इनकी केमत 32,000 अब देखिए विका तो हमारा 32,000 में है white code debtors लेकिन कम हमारे पास से 45,000 की debtors हुआ है आगे लिख रहे हैं remaining debtors realize 75% of their book value बाकी जो debtors बचे उनसे आपको 75% cash मिला है तो देखिए बाकी से कितना cash मिला देख लेते हैं देखिए total 1,45,000 की हमारे debtors लेना होता आपको उसमें से 45, 40,000 के तो white ने ले लिए अब बच्ची कहां पर बहुत confuse हो जाते हैं कि वो तो 32,000 कर देखिए हमारे पास में debtors कम हुए हैं वो 45,000 के कम हुए गए 45,000 के हैं 45,000 की चीज को उसमें 32 में लिया है लेकिन हमारे पास से 45,000 की चली गई है तो हम 1,45,000 में 45,000 debtors करेंगे तो आप एक लाग के ही debtors है हमारे पास अब इस एक लाग के debtors पे हमें 75% ही मिल रहा है यानि हमें 75,000 ही मिल रहा है यानि मिलना हमें 1,00,000 था लेकिन उस पे हमें 75% ही मिल रहा है तो हमें 75,000 रुपे ही अब debtors से मिलने तो ये दो amount थे जो हमें calculate करने पड़े बाकी amount directly given है कि stock 62,000 का और plant 1,30,000 का sold हुआ है realization के expenses 2,000 है और जो liability है damages के लिए उसका भी हमें 8,000 का payment करना है अलाकि इसके लिए कोई account नहीं था लेकिन फिर भी ये liability है जो question में दी हुई इसका भी payment करना है देखिए अब इस question के अंदर अगर हम ध्यान से देखें तो देखिए हमें goodwill के लिए कुछ भी नहीं मिला है इसी तरह से देखिया जब liability side आते हैं तो देखिए creditor के लिए कुछ भी नहीं बोला है message red loan के लिए कुछ भी नहीं बोला देखिए यह दोनों हमारी outside liability है देखिए rule यह है कि अगर outside liability के लिए कुछ भी नहीं बोला तो भी हम यह मान लेते हैं कि हमने उन्हें पूरा payment कर दिया है रेड लोन है जान देना है जो रूल से रिलाइशन अकॉन के रेड लोन पार्टनर का लोन है वो हमें ट्रांसवर नहीं करना है इन्वेस्टमेंट करना है इन्वेस्टमेंट को ही रिप्रजेंट कर रहा है investment fluctuation fund तो investment fluctuation fund आपका realization account में आपको transfer करना होगा तो यह कुछ basic rule है जो आपको ध्यान में रहना चाहिए तो आईए आप इनी rules को ध्यान में रखते हुए हम हमारा realization account बना लेते हैं किस तरह से बनेगा देखिए realization account बनाते हैं यह format हो गया आपके देखिए ध्यान दीजिए मैंने last वीडियो था उसमें बताया था कि relation account के लिए आपके पास balance sheet होना ज़रूरी है और balance sheet मैंने यहां पर भी balance sheet की size लिख दिया liability and assets तो मैं आपको बता रहा हूं ताकि अगर किसी के rules में अभी भी कोई doubt है problem है तो इस समझझ साकिक किस दरह से हमें रिलाइचन मचाड मनाने के लिए हमें सबसे पहले assets or liabilities के balance कोxico close करना होता तो उनके balance को हम liaisen account transfer करके close करते है तो कैसे करना होता लिए Angine account doctor to 结合 tax PR सब्सक्राइब्स हाँ करने के लिए आपको leaving pay lef residents container होती यह transfer वाली entry है, इस entry को करने से assets और liabilities के balance relation account में आकर के close हो जाते हैं, अब उनके individual नाम से कोई balance नहीं रहेगा, जो भी balance है वो सब relation account में आ गए हैं आपके, तो हमारी यहां तो question में जो भी assets थी और जो भी liabilities थी देख लेता हैं, देखे पहले मैं assets side बोल देता हूं, फिर मैं li provision था, तो देखे provision मैंने उसके opposite side लिख दिया है, rule भी यही है, जो asset होती ही, उसको gross value पर दिखाना है, और उससे related जो provision वाला account होता है, वो उसके reverse side आएगा, तो provision वैसे भी liabilities side होता है, तो liabilities को वैसे भी आपको right hand के तरह की दिखाना है है, तो यह two data's one leg 45,000 हो गया है, two stocks 70,000 है, two investment 30,000 है, two plant investment two leg है, and two goodwill 50,000 है, देखिए हमने इतनी भी assets थी, वो हमने, जो right hand side पर थी asset side, वो हमने relation account के left hand side पर लिख दिया, अभी सारे account के balance आपके close हो गाई है, आपे relation में आ करके, तो सबसे पहला process यह assets को transfer करने का था, इसी तरह से आप simultaneously liabilities को transfer करेंगे, अब by creditors आ जाएंगे 40,000 के, by message red loan आ जाएगा 800,000 का, और by investment taxation fund आ जाएगा 20,000 का, अब यहां ध्यान देना है आपको creditor और message red loan तो आ नहीं आना था था कि message red loan spouse है, हमारे partner की family member का loan हो या spouse का loan हो, relation account में आएका third party माना जाता है, यह outside liberty मानी जाती है, investment taxation fund इसलिए आया है, क्योंकि य जाता है, जैसे provision for doubtful debtors को represent कर रहा था, तो वैसे हमने यहां पर investment taxation fund को भी transfer कर दिया, अगर यहां पर investment नहीं होता, तो फर हम इसे capital account में transfer कर दिया, तो इस तरह से यह पहला process हुआ है, जहां पर आपने assets and liabilities के balance को transfer करके, उनके accounts के balance को आपने close कर दिया, अब next process होता है, आपन assets को बेचना है, उनसे पैसा लेना है, और जो पैसा आएगा, then you are to make the payments towards your liability, liability के लिए आपको payment करना है, तो मैंने आपको पहले भी बता चुका हूँ, last video में बताया था, जो rule यह है, अब जो assets है, वो अपनी original side sold होगी, और जो liabilities का payment होगा, वो भी अपने original side होगा, तो किस तर होगी, अब आपको क्या करना है, अब आपको assets realize करना है, तो देखे, अब assets आपने लिखी थी, जिस तरफ आपने assets लिखी थी, उसके अब आपको वापस reverse side आना है, मतलब assets आपने अभी left hand side लिखी थी, अब आप वापस उसको right hand side वीच होगी, यानि मैंने जो भी rule बताया, assets assets वापस अपनी original side आ गई है balance sheet के, balance sheet के वापस original side विखेगी आपके, और जो liabilities है, तो यह relation होगा यहाँ पे, और जो liabilities है, वो आपके वापस अपनी original side आ जाएगे balance sheet के, यानि वो अभी जो आपने लिखी थी, वो right hand side लिखी थी, अब आप जब उसके payment करेंगे, तो आपको payment वाली entry इस तरह हो गया, तो I hope आपको समझ में आ गया होगा, पहले आपको transfer करना था, फिर वापस reverse कर देना है, आपको reverse side दोनों चीदों का payment होगा, तो realization जब आप करते हैं, तो देख लीजे, पहले मैं realization of assets बता रहा हूँ आपको, देखे, buy bank account, सबसे पहले आप buy cash या bank ल देखनी होती है, तो हमने value निकाल ली थी, देखिए, data से हमने निकाल लिया था, last slide में कि 75,000 मिलेंगे, stock से given था 62,000 मिलेंगे, और plant से भी गिवन था 1,30,000 मिलेंगे, तो total देखिए, जो हमें मिला है, वो 2,67,000 हमें bank से recover हुआ है, assets को बेचने के थूँ data, stock और plant, जो total आप bank में आएगा, ध्यान दीजिए, तो मैंने detailing बताई कि data से इतना मिला, stock से इतना मिला, plant से इतना मिला, man entry by bank है, यह आपकी assets, मतलब आपने जो assets बेचने थी, वो इधर बेच दी है, आपने, ठीक है, अब ध्यान दीजिए, देखिए, दो partner थे, red और white, देखिए, red और white ने, red investment लिया था, 39,000 का जो पहला ही adjustment था, 30% में ज्यादा लिया था, तो देखिए, जहाँ पर cash में भी का, वहाँ मेंने buy bank लिख दिया, और जहाँ पर partner लेके जा रहा है, वहाँ पर partner का नाम लिख देंगे, तो red लिखे गया है, तो buy rates capital account, bracket में बरता दिया, investment लिखे गया है, 39,000 का, उसी तरह से white data को लेके गया था, white 45,000 के data को 32,000 में लेके गया है, तो यहाँ पर buy a white capital account, bracket में data 32,000 के लिख गया, इस तरह से जो भी assets चाहे, वह market में बिकरी है, चाहे कोई partner लेके जा रहा है, आपको realization के credit के तरफ दिखाना होता है, मतलब जिस side balance sheet होती है, उसके original side ही आपको, तो यह आपका पूरी assets आपके जो भीखनी थी, वह इस तरह से आपने दिखा दिए, अब payment side आते हैं, देखिए हम, देखिए payment side जब आप आते हैं, तो देखिए goodwill के नीचे देखिए आप, two bank account expenses देखिए, आपके last में था, 2000 का हमने realizing expenses पेकिया है, तो two bank account expenses हो गया ह उसी तरह से 8,000 रुपे damages की liability थी, उसका भी pay किया है, हमने तो two bank account damages यह दोनों हमने अलग-अलग इसलिए दिखाये हैं, क्योंकि यह नीचे अलग से इनके पेमेंट के लिए बोला गया है, इनका पहले से कोई account खुलावा नहीं था, तो इसलिए इनको अलग-अलग entry में हमन अब हमने आप ए consolidated payment दिखा दिया है कि creator पे 40,000 रुपे दिया है हमने, और message x loan का हमने 8,000 की, sorry message x नहीं है, it is message red loan है, यह message red loan का हमने 8,000 पे किया है, तो total हमने 48,000 हमने pay कर दिया है, तो यह सारी payment के entry देख लिए जब debit side है, तो basic rule आपको ध्यान देना है, transfer करने के बाद में assets को बेचिने पर कोई पैसा मिलता है, वो आपको credit के तरफ दिखाना है, और अगर आप कोई भी payment करता है, वो आपको debit के तरफ दिखाना है, किस नाम से दिखाना है, देखिए आपको cash में मिलता है, तो buy bank या buy cash दिखाना है, और अगर को partner ले ले लिता है, तो buy bank या cash के जग है अपको एनुट ये इस तरह से आपको एंट्रिस करनी होती है अपको सानवा पाहिमेंट हो चूका है सारी collapses दीक चूकि है फाइनली फिर आप क्या करेंगे आप डाईब्ट और टोटल करेंगे तो जब आप आपका डेबिट का टोटल है वो 5,53,000 आएगा यहां पर आपकी डेबिट साइड है वन लेग 45,000, 70,000, 30,000, 2,50,000, 2,008,000, और आपका डेबिट साइड वन लेग 42,000 आपकी एक्सेस है तो आपको ज़यदा होगी तरफ कराजयां दी जाँगी डेबिट साइड वाली साइड है तो यह पेमेंट इसका मतलब आपका जो डेबिट साइड ज्यादा है तो यह लोस बना जाएगा तो टोटल लोस आपके वन लेग 42,000 हुआ है इस बन लेग 42,000 को फिर आपको जो पार्टनर का रेश्यो है 532 उसके अंदर आपको बाठना होता है जा आप इसको बाठते हैं तो आपका जो लोस ट्रांसफर होगा देखिए वो रेट कैपिल अकॉंट को 71,000 का होगा वाइड कैपिल अकॉंट में 42,600 का हो तो आपको पूर प्रोसे समझ में आ गया होगा कि किस सरह से हमें करना है ये हमने आज ए एक एकुल लिया है रिलैशन एकान्स का इसके बार में आज की वीडियो में तुम आप एंट्र ness és देखेंगे। इस से जन्नल एंतर में देखेंगे इस जन्नल और इंट्रि करेंगे उसको भी हम देख लिसमिलते हैं जनल का फोर्मेट हो चुक का है देखें सबसे पहले देखें हमने 95,000 से relation account debit हो गया, second entry फिर आप liabilities को transfer करेंगे, जो भी outside liabilities है, तो liabilities के balance credit होते हैं, अब उन्हें जब आप transfer करेंगे, तो second entry हो जाएगा, आपके provision for debts account डिया, creators account डिया, इसे रेडलांस account डिया, investment participation fund account डिया, तो relation account डिया, इन सब के total से आपका relation credit हो गया, 70,000, जो भी उनकी book value थी, वो हमने transfer कर दिया, इन दोनों entry हो से फिर आपका assets और liabilities के account के balance officially close हो जाते हैं, इसके बाद में देखिए, हमें assets को बेचा था, हमने assets को बेचने पे हमें पैसा मिलता है, तो assets को बेचने पे जो हमें इसके बाद में देखिए, आप payments के entry करेंगे, तो payments के entry जो करेंगे, हमने 2000 का expenses पे किया था, तो relation account डिया, तो bank account, 2000 का expenses जो हुआ, हमने damages के लिए liability का payment किया था, relation account या तो bank account, amount for damages पे 8,000 और फिर हमने creditor और message red loan का भी payment किया था, total 48,000 तो relation account या तो bank account, amount paid to creditor and message rate, यह इस तरह से हमारी जो payment के entry थी वह हमने आपकर दिया, payment के entry से देखे relation debit हो जाएगा आपका, last के अंदर हमने profitable loss के entry करनी है, तो हमें इस कुछ से हमें loss था, realization का, तो relation loss के entry में देखे partner debit हो जाएगे, तो rates capital account या, white capitals account या, yellow capital account या, to relation account, rate की capital का जो आया था, फिर 532 में हमने distribute किया था, आपनले 42,000 के loss को तो 71,000 से rate debit हो रहा है, 42,600 से white debit हो रहा है और 28,400 से yellow debit हो रहा है, तो यह इस तरह से हमारी realization के final loss वाली entry होई, तो I hope आपको यह पूरा account बनाना हो, और उनको किस तरह से general entry में हमें show करना है, आपको समझ में आ गया होगा, तो आज की वीडियो में हम इतना ही लेंगे, thank you for watching the video.